हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि Holding Capacity क्या होती है। तो Holding Capacity जो है उसको हम वॉल्यूम भी बोलते हैं। कोई भी कंटेनर है, अगर मान लो ये एक आपका ग्लास है, है ना, तो इसके अंदर जितना भी मिल्क या लिक्विड आ सकता है वो इसकी कैपेसिटी हो गई। कोई भी बॉटल है, कोई भी ग्लास है, कोई भी बॉक्स है, अगर उसके अंदर कुछ कितना अमाउंट फिल किया जा सकता है, that is the capacity. ठीक है, तो Holding Capacity मतलब कि ये कंटेनर कितनी चीज़ को, कितने अमाउंट को होल्ड कर सकता है। और ये Holding Capacity हम मेज़र करते हैं लीटर में, तो आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले हम यूनिट देख लेते हैं। तो वन लीटर जो है वो थाउजेंड मिलीलीटर के इक्वल होता है, याद रखना है आपको। ठीक है, लीटर जो है बड़ी यूनिट है और मिलीलीटर छोटी यूनिट है। तो एक लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर है। अगर लीटर को मिलीलीटर में कन्वर्ट करना है तो आपको थाउजेंड का क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। इसी तरीके से अगर मिलीलीटर दिया है तो एक मिलीलीटर में कितने लीटर होंगे, तो वो होंगे वन अपॉन थाउजेंड, क्योंकि मिलीलीटर छोटी यूनिट है और लीटर बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें डिवाइड करना पड़ेगा थाउजेंड से। तो ये आप याद रखेंगे। इसी तरीके से आपने वेट से रिलेटेड यूनिट भी पढ़ रखी है प्रीवियस चैप्टर में, है ना। वेट में one kilogram equal to thousand gram. इसी तरीके से अगर वन ग्राम को आपको किलोग्राम में कन्वर्ट करना है तो थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब वन अपॉन थाउजेंड। अगर वन ग्राम को आपको मिलीग्राम में कन्वर्ट करना है तो मिलीग्राम जो है वो ग्राम से छोटी यूनिट है, तो इसका आपको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो one gram equal to thousand milligram. इसी तरह से अगर मिलीग्राम दिया है और आपको ग्राम बनाना है तो आपको थाउजेंड से डिवाइड करना है, मतलब वन मिलीग्राम किसके इक्वल होता है, वन अपॉन थाउजेंड ग्राम के इक्वल होता है। अब इसी तरह से लेंथ की भी आप पढ़ चुके हो, तो लेंथ में जो था किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, इस टाइप के यूनिट्स होती हैं। तो वन किलोमीटर जो है वो सबसे बड़ी यूनिट है इसमें, तो वन किलोमीटर थाउजेंड मीटर के इक्वल होती है। इसी तरह से वन मीटर जो होता है वन अपॉन थाउजेंड किलोमीटर के इक्वल होता है।
अब अगर मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो वन मीटर इक्वल होता है हंड्रेड सेंटीमीटर के, ठीक है। और अगर सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है तो ये इक्वल है वन अपॉन हंड्रेड मीटर के। इसी तरह से अगर वन मीटर को आपको मिलीमीटर में कन्वर्ट करना है तो ये हो गया one metre equal to thousand millimetre. और मिलीमीटर को अगर मीटर में कन्वर्ट करना है तो one millimetre equal to one upon thousand metre. Conversion of units. तो कुछ सम्स हैं, अभी इसमें फर्स्ट सम देख रहे हैं, convert 4750 millilitre into litre. अब ये मिलीलीटर दिया है, इसको लीटर में कन्वर्ट करना है। तो हम देखते हैं पहले क्या फॉर्मूला था, one millilitre equal to one upon thousand litre, ये है फॉर्मूला। तो इसके अकॉर्डिंग तो हमें थाउजेंड से इसको डिवाइड करना पड़ेगा लीटर बनाने के लिए। तो हम करते हैं four thousand seven hundred fifty millilitre को अगर लीटर कन्वर्ट करना है तो four thousand seven hundred fifty आपको अपॉन थाउजेंड आपने ये लिखा। अब आपने सीखा है डेसिमल में कि अगर फ्रैक्शन को डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो कैसे करते हैं। तो इसमें कितने ज़ीरो है, वन टू थ्री। तो हमें डेसिमल लगाना पड़ेगा after three digit, one two three. तो आपका डेसिमल फोर के बाद आ गया, फोर और सेवन के बीच में। तो four decimal seven five zero ये क्या बन गया आपका, बन गया है लीटर। ठीक है, आगे देखते हैं और convert two whole number one upon two litre into millilitre. Litre को मिलीलीटर, इसके लिए क्या फॉर्मूला है, one litre equal to thousand millilitre. अब इसके अकॉर्डिंग हमें थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम पहले टू को कर लेते हैं, फिर हाफ को कर लेंगे। तो टू को हम करेंगे अगर मल्टीप्लाई थाउजेंड से, ये होल नंबर है ना, क्योंकि इसको अलग से कर सकते हैं। अब इसमें जो भी आंसर आएगा उसमें हम ये हाफ से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हाफ भी तो है, तो हाफ को भी हम मल्टीप्लाई करेंगे किससे, थाउजेंड से। ओके, तब हमारा क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा हमारा मिलीलीटर, मिलीलीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसको करते हैं, टू को थाउजेंड से किया तो ये आ गया टू थाउजेंड।
अब आपने टू को, टू तो ये नीचे है, है ना, तो आप इसको टू से कैंसिल कर सकते हो अगर आपको आसान, मतलब इसको टू से डिवाइड करना है। थाउजेंड को आप सिंपली आप क्या करोगे, नीचे है टू, तो टू से आपने इसको डिवाइड किया तो क्या आया भाई, टू फाइव जा टेन, और इसके बाद ये ज़ीरो तो ये, और एक और ज़ीरो तो ये ज़ीरो, तो क्या आ गया भाई फाइव हंड्रेड। तो हमें करना पड़ेगा फाइव हंड्रेड को ऐड। ये कितना हो गया टोटल टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। हमने क्या कन्वर्ट कर दिया, इसको बना दिया है मिली लीटर। ठीक है, आगे देखते हैं। Convert 2.5 litre into millilitre. इसमें भी वही लगेगा, वन litre equal to thousand millilitre. तो इसमें भी वन लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर होते हैं, तो टू पॉइंट फाइव में कितने होंगे ये देखना है आपको, है ना। तो अब आप टू पॉइंट फाइव को भी हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थाउजेंड से, तो ये क्या आएगा आपका two five zero zero zero. अब इसमें वन डिजिट के बाद डेसिमल लगा है, तो हम भी यहाँ पर डेसिमल लगा सकते हैं, और जब आप डेसिमल लगा देंगे तो इसकी कोई वैल्यू नहीं है, ये किसके इक्वल आ जाएगा two thousand five hundred millilitre. आगे देखते हैं, convert eighteen thousand millilitre into litre. अब वन मिलीलीटर हमने पीछे देखा है equal to one upon thousand litre, ये याद रखना पड़ेगा आपको, है ना। तो इसका मतलब है कि हमें थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। कितने हमारे पास मिलीलीटर है, एटीन थाउजेंड, तो हमने एटीन थाउजेंड लिखा और इसको हमें डिवाइड करना पड़ेगा थाउजेंड से। ओके, अब आपको इधर भी थ्री जीरो दिख रही है, तो इस जीरो से इस जीरो को कट कर सकते हो, इससे इसको, इससे इसको। अब नीचे तो कुछ नहीं बचा, तो ये इक्वल किसके आ गया है, eighteen litre. Convert two thousand two hundred fifty millilitre into litre. ये भी मिलीलीटर है और लीटर में कन्वर्ट करना है तो हमें डिवाइड करना पड़ेगा थाउजेंड से। फिर से वही लिखते हैं, one millilitre equal to one upon thousand litre.
तो ये हमारा नंबर है, क्या है भाई? 2250 मिलीलीटर है, इसको लीटर बनाना है तो थाउजेंड से आपने डिवाइड किया, इस तरह से कर सकते हैं डिवाइड, है ना। तो अब आप चाहें तो डेसिमल जिस तरह से लगाते हैं वैसे भी लगा, एक ज़ीरो से ज़ीरो तो कैंसिल कर ही सकते हो, है ना। तो ये क्या आ गया, 225 अपॉन हंड्रेड। अब आप देखो नीचे कितने ज़ीरो है, वन टू, तो हम टू डिजिट काउंट करके डेसिमल पुट कर सकते हैं। ये दोनों टू के बीच में हमारा डेसिमल आ सकता है। हम इसे लिख सकते हैं two decimal two five litre. Now हम कुछ प्रॉब्लम्स देखते हैं। Radha poured 500 millilitre, 200 millilitre and 100 millilitre capacity holding pots in a thermos. एक थर्मस है उसमें 500 मिलीलीटर का एक और 200 मिलीलीटर का और 100 मिलीलीटर के कुछ पॉट्स हैं उसमें डाले गए भर के, ठीक है। If the thermos is half filled, suppose अभी थर्मस बना लेते हैं, ठीक है, ये हमारा एक थर्मस है। अब इस थर्मस में ये सिर्फ हाफ फिल हो रहा है, पूरा नहीं भरा है, हाफ है। इसमें क्या क्या डाल दिया है हमने, एक डाल दिया है 500 मिलीलीटर का, एक बर्तन भर के इसमें डाल दिया, वाटर डाला या जो भी कुछ डाला, ठीक है। और दूसरा हमने डाल दिया 200 मिलीलीटर का लिक्विड इसमें, और एक और डाल दिया 100 मिलीलीटर का। ये सारी की सारी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं, लेकिन ये अभी भी हाफ फिल हुआ है। अभी टोटल कितना हो गया, 500 प्लस 200 प्लस 100, ये कितना हुआ बेटा, ये हो गया 800 मिलीलीटर के इक्वल, है ना। अब 800 मिलीलीटर में तो ये सिर्फ हाफ ही भरा है, तो इसकी कैपेसिटी पूरा भरने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इससे डबल क्वांटिटी का चाहिए था हमें, है ना। तो ये तो हाफ फिल हुआ है, तो इतने हिस्से में तो 800 मिलीलीटर आ गया है, ये हाफ है तो इधर के लिए भी तो 800 चाहिए, तभी पूरा भरेगा। तो इसका मतलब है हमें 800 को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 2 से, पूरा भरने के लिए, क्योंकि हाफ ही भरा है अभी। तो इसकी कैपेसिटी जो आएगी वो आ गई, मल्टीप्लाई कर सकते हो बेटा, ये आ गया 1600 मिलीलीटर। तो ये थर्मस पूरा भरने के लिए कितना चाहिए अमाउंट, 1600 मिलीलीटर, ठीक है। तो कैपेसिटी ऑफ the thermos क्या आ गई है, कैपेसिटी पूछा है ना आपको, Holding Capacity, तो कैपेसिटी ऑफ थर्मस equal to कितनी आई है? Sixteen hundred millilitre. In a small bottle of kerosene three litres kerosene can be filled. एक छोटी सी बॉटल है, है ना, केरोसिन की ये बॉटल है हमारी छोटी सी, और इसके अंदर कितना आता है? थ्री लीटर। ये है थ्री लीटर। अब ऐसी कितनी बॉटल है? एट बॉटल। तो उनमें कितना आएगा केरोसिन? थ्री लीटर एक बॉटल में आ जाता है, तो वन बॉटल में कितना आ रहा है? कैपेसिटी ऑफ वन बॉटल कितनी है? That is three litre. तो कैपेसिटी ऑफ एट बॉटल्स कितनी होगी? ज्यादा होगी ना, एट बॉटल में तो ज्यादा आएगा। ज्यादा आएगा इसका मतलब है मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो थ्री इंटू एट कितना आ गया? ट्वेंटी फोर लीटर। तो आपकी एट बॉटल में केरोसिन कितना हम फिल कर सकते हैं? Twenty four litre. How many two fifty M L packets can be packed from ten litres milk? Ten litre milk है, कितना है टोटल मिल्क? कितना है टोटल मिल्क? है टेन लीटर्स। अब ये लीटर में दिया है और ये मिलीलीटर में दिया है, तो it is better कि लीटर को हम मिलीलीटर में कन्वर्ट करें। तो टेन लीटर को अगर हमें मिलीलीटर में कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा? वन लीटर में कितना होता है? One litre equal to thousand millilitre. तो टेन लीटर में कितना होगा? टेन इंटू थाउजेंड, ठीक है, मिलीलीटर। तो टोटल कितना हो गया? टेन थाउजेंड मिलीलीटर। अब पैकेट बनाने हैं टू फिफ्टी मिलीलीटर के, एक पैकेट में टू फिफ्टी मिलीलीटर है और हमारे पास टोटल मिल्क कितना है, तो कितने पैकेट बनेंगे? तो अगर हम इसको टू फिफ्टी से डिवाइड कर दें तो कैसे करते हैं? पहले ऐसे करते हैं डिवाइड कि टेन थाउजेंड आपने लिखा अपॉन, क्योंकि अपॉन करके भी डिवाइड होता है बेटा, ऐसे भी लिख सकते हो आप, ठीक है। अब हम जीरो से जीरो कैंसिल कर देते हैं। अब इसके बाद आप चाहें तो इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं। कितना बचा आपका? थाउजेंड, और इसको आपको आपको डिवाइड करना है ट्वेंटी फाइव से। ट्वेंटी फाइव से डिवाइड किया, हंड्रेड देखा तो ये फोर टाइम्स जा सकता है, ये हो गया, ठीक है। अब कुछ नहीं बचा।
इसके बाद हमने ये ज़ीरो नीचे लाया। अब तो कुछ जा नहीं सकता, तो ये ज़ीरो नीचे लाए थे तो इसलिए एक ज़ीरो आपको लिखना पड़ेगा। तो टेन थाउजेंड मिलीलीटर मिल्क में हमारे क्या बन गए हैं, फोर्टी ये है पैकेट्स। क्या बन गए बेटा? पैकेट्स। इतने पैकेट्स हम बना सकते हैं। कितने कितने क्वांटिटी के? टू फिफ्टी मिलीलीटर के। In a drum of 200 liter holding capacity, 5 liter of 10 drums, 3 liter of 20, uh, bottles and 2 liter 15 bottles has been poured and remaining drum is filled by 1 liter bottle. अब भाई ये एक बड़ा सा ड्रम है, ठीक है, और इस ड्रम की कैपेसिटी कितनी है? 200 लीटर। अब हमने इसमें क्या किया है, 5 लीटर की 10 ड्रम डाल दिए हैं। तो 5 लीटर के हमने डाले हैं कितने ड्रम? 10 ड्रम, ठीक है। और 3 लीटर की 20 बॉटल्स डाली है। 3 लीटर की कितनी डाली है? 20 बॉटल्स। उसके बाद 2 लीटर की 15 बॉटल डाली है हमने, 2 लीटर की 15 बॉटल। इतना हमने ये सब कुछ इसके अंदर डाल दिया है, ठीक है। तो कितना डाल चुके हैं भाई हम इसमें? 5 को 10 से मल्टीप्लाई किया, 50 लीटर डाल दिया। 20 को 3 से किया, 60 लीटर भी डाल दिया। ना 15 को 2 से किया तो ये हमने डाल दिया 30 लीटर। अब टोटल कितना डाल दिया भाई, कितना भर गया इसके अंदर? इसके अंदर भर गया है हमारा 0 का 0 और ये आ गया 140 लीटर। इतना हमने इसमें डाला है तो 140 लीटर तो इसके अंदर आ गया। अभी कितना और डालना है, जितना भी डालना है वो हम 1 लीटर बॉटल से डालेंगे। तो कितना डालना पड़ेगा 1 लीटर की बॉटल से? टोटल जो है 200 है इसकी कैपेसिटी, 140 तो हम डाल चुके हैं, तो कितना अभी बाकी है फिल करना इसको? इसको फिल करना बाकी है। आपने इसको माइनस किया 60, 60 लीटर और अभी इसमें डालना है, वो हम 1 लीटर बॉटल से डालेंगे। तो 1 लीटर बॉटल से अगर 60 लीटर भरना है इसको तो कितनी बॉटल डालनी पड़ेगी भाई? एक बॉटल हम 1 लीटर वाली यूज़ कर रहे हैं तो इसमें कितनी बॉटल डल जाएंगी? 60 बॉटल डालनी पड़ेगी ना। तो कितनी बॉटल आपको डालनी है? 60 bottles of one litre out. अब ये आपका एक टैंक है, छत पे लगा हुआ एक टैंक है, ठीक है, ये टैंक है और इस टैंक में क्या है, यहाँ पर एक नल लगा है, इससे ये पानी अंदर जाता है, ठीक है। इफ द टैंक, और इधर से एक नल है जिससे कि पानी नीचे आता है। अब if the tank is filled by tap in one hour is 25 litre. One hour में कितना फिल कर रहा है, ये 25 लीटर फिल हो रहा है वन आवर में। और वन आवर में and lower take it out in one hour 10 litre, और इससे वन आवर में कितना बाहर निकल रहा है, 10 लीटर। तो फोर आवर्स में इस टैंक में after four hours how much water in tank at the time of starting tank is empty. अगर शुरू में टैंक बिल्कुल खाली था तो आफ्टर फोर आवर क्या कितना पानी इसके अंदर रह जाएगा। तो वन आवर में, वन आवर में कितना फिल हो रहा है, वन आवर में कितना फिल हो रहा है, आर फिल्ड 25 लीटर्स। तो फोर आवर्स में कितना होगा, फोर आवर में कितना फिल होगा, 25, ज्यादा भरेगा ना तो मल्टीप्लाई होगा, मतलब कि 100 लीटर फिल हो गया, ठीक है। वन आवर में अगर 25 लीटर फिल होता है तो फोर आवर में कितना फिल हो गया है, 100 लीटर। अब इसी तरीके से वन आवर में एम्प्टी होता है नीचे से, ये वाला नल से 10 लीटर, तो फोर आवर में कितना एम्प्टी होगा, फोर आवर्स में एम्प्टी होगा टेन इंटू फोर, मतलब 40 लीटर। कि फोर आवर में क्या होगा कि ऊपर के नल से पानी इसमें आएगा 100 लीटर, लेकिन नीचे के नल से पानी बाहर निकल जाएगा 40 लीटर। तो आफ्टर फोर आवर्स में कितना पानी बाकी रहेगा, ठीक है, तो कितना पानी बाकी रहेगा, remaining water, remaining water after four hours कितना बाकी रह जाएगा, 100 तो फिल हुआ है, और इसमें से निकल गया है, माइनस हो गया है फोर्टी लीटर। तो उसमें टैंक में कितना बाकी रह गया? टैंक में बाकी रह गया सिक्सटी लीटर्स। मतलब आफ्टर रमेश है six hundred litre tank on his roof and water expenses of his family in a day is twenty buckets. Six hundred litre उसके जो रूफ पर टैंक है उसकी कैपेसिटी कितनी है? उसकी कैपेसिटी है सिक्स हंड्रेड लीटर। और एक दिन में कितना खर्च होता है उसका? वाटर एक्सपेंसेस मतलब खर्च होता है पानी उसकी फैमिली के लिए ट्वेंटी बकेट्स। कितना खर्च हो रहा है? ट्वेंटी बकेट्स। और एक बकेट की कैपेसिटी कितनी है? टेन लीटर। एक बकेट में टेन लीटर पानी आता है। तो ये twenty into ten, twenty buckets पानी खर्च होता है और एक बकेट में टेन लीटर पानी आता है। तो वन डे में कितना खर्च कर रहा है वो? टू हंड्रेड लीटर, है ना, टू हंड्रेड लीटर खर्च हो रहा है। तो टोटल तो उसके टैंक में कितना पानी फिल है? सिक्स हंड्रेड लीटर। तो एक दिन में टू हंड्रेड लीटर खर्च हो गया, तो ये कितना पानी कितने दिन चल सकता है? तो सिक्स हंड्रेड आप ओरल भी बता सकते हो भाई, सिक्स हंड्रेड लीटर टैंक में पानी है, एक दिन में टू हंड्रेड लीटर एक्सपेंस हो रहा है, खर्च हो रहा है, तो कितने दिन पानी चलेगा? इसके लिए आप क्या करोगे, सिक्स हंड्रेड को आपको करना पड़ेगा टू हंड्रेड डिवाइड। क्या आ गया भाई? ये आ गया थ्री डेज। कितने दिन पानी चलेगा? थ्री डेज पानी चलेगा। A tank is filled by a tap in two hours and outlet tap empty it in four hours. If both the taps are operated for one hour, what will be the position of the tank? अब ये फिर से टैंक हमें बनाना पड़ेगा। ये आपका टैंक हो गया, ठीक है। अब इधर से जो टैप है उससे पानी अंदर जा रहा है और टू और tank is filled in two hours. Two hours में ये पूरा भर जाता है, ठीक है। और आउटलेट टैप जो है ये बाहर जो है इससे निकल रहा है पानी, ये फोर आवर्स में पूरा एम्प्टी हो जाता है। तो ये टू आवर्स में पूरा फिल होता है, ये फोर आवर्स में पूरा एम्प्टी होता है। तो अगर फील्ड वाला देखा है ना, टैप that field, field कितना है, फील्ड का अगर आप देखेंगे फील्ड इन टू आवर्स पूरा फिल हो रहा है, तो वन आवर में कितना फिल होगा? वन आवर में कितना, हाफ ही तो फिल होगा ना। तो filled in one hour वन आवर कितना होगा? हाफ, हाफ को हम ऐसे लिख सकते हैं, आधा ही भरा है, half filled, filled in one hour half, ठीक है। सेम थिंग अगर फोर आवर में एम्प्टी हो रहा है ना, ये एम्प्टी वाला है, एम्प्टी इन फोर आवर्स, तो एम्प्टी इन वन आवर कितना होगा? वन आवर कितना होगा? One upon fourth, one upon fourth होगा ना एम्प्टी, इसका one upon fourth. Empty in one hour कितना हो गया? वन अपॉन फोर। आपको वन आवर का निकालना है, तो वन आवर के बाद इसमें कितना पानी फिल रह जाएगा? तो वन आवर में कितना फिल हुआ है? फिल हुआ है वन अपॉन टू। एम्प्टी कितना हो गया है? वन अपॉन फोर, ठीक है। अब आपको इसको माइनस करना है, लेकिन कैसे करोगे माइनस? आपको इसके लिए डिनोमिनेटर आप सेम कर सकते हो, वैसे ओरली बता सकते हो। हाफ भरा है उसमें से वन फोर्थ निकल गया तो कितना बचेगा? वन फोर्थ बचेगा। लेकिन कैसे करना है मैं एक बार बता देती हूँ आपको, ठीक है। तो इसके लिए आपको डिनोमिनेटर को सेम करना है, ये फोर है तो इसको भी फोर करना है। कैसे कर सकते हो आप इसको फोर? अगर आप दोनों तरफ इसको टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो अब ये क्या हो गया, ये बन गया हमारा टू अपॉन फोर और यहाँ क्या बन गया है वन अपॉन फोर, ये ऑलरेडी था। हमने इस तरीके से डिनोमिनेटर को कॉमन कर लिया। अब नीचे डिनोमिनेटर कॉमन है तो हम ऊपर वाले न्यूमरेटर को माइनस कर सकते हैं। टू में से आप वन को माइनस करोगे, यह आ गया वन अपॉन फोर। तो आफ्टर वन आवर टैंक की क्या पोजीशन होगी? आफ्टर वन आवर टैंक में कितना पानी होगा? वन फोर्थ, ठीक है, ध्यान रखोगे। After one hour, after one hour position of tank क्या होगी भाई? पोजीशन ऑफ टैंक क्या है? One fourth filled, one fourth filled होगा वो। थोड़ा पानी।